खबर बहराईस से हैं जहां विजेपी विधायक के पिट्रोल पंप पर डीजल की लूट हो गई है बेखौफ लुटेरो ने गाड़ी में रखे बड़े डिब्बे से डीजल भरवाया और पैसे मागते ही सेल्समेन से छीना जपटी सुरू कर दी इसी दोरान लुटेरो ने पिश्टल से फाइरिंग भी की गोली की आवाज सुनते ही पिट्रोल पंप के और करमचारी दोड कर आएं घटना देर रात करीब तीन बजे की बताई जा रही है घटना के बाद घटना इस्थल पर पुलिस की टीम जाच के लिए पहुची दरासलिया घटना हरदी धाना च्छेतर के बहराई सीतापूर हाइवे की बताई जाती है जहां विधान सभा से बिजेपी के विधायक सुरेशर सिंग ने बताया कि लुटेरे सीतापुर सीमा की तरफ फरार हो गए हैं पेट्रोल पम से 2 किलो मीटर की दूरी पर सीतापुर की सीमा पर CCTV लूट की पूरी घटना कैद हुई है CCTV में साफ नजर आ रहा है पेट्रोल पम पर आती हुई एक कार सवार की बारदात और फायर होने के बाद पेट्रोल पम पर मची अफरा तफरी मौके पर पुलिस अधिक छक सहीद भारी पुलिस पर मौजूद रहा और जल्दी घटना का खुलासा करने का आसवासन दिया है अब तक क्या पुलिस कारवाई कोई है आपकी तरफ से क्या तहरीर दी गई है और किन लोगों की ग्रिफतारी ही है तहरीर हमारे दौरा दी गई है रात की घटना है जारा बजे मुकदमा लिखा गया है और रियास कर रही है पुलिस अभी कल तो किसी की ग्रिफतारी है सर्विधायक जी के पेट्रोल पंपर क्या घटना हुई है जैसा कि आप जबी लोग यहां मौके पर हैं पेट्रोल पंप के कर्मी सिरी सिवनंदन सिंग द्वारा थाना हर्दी को सुचना दी गए थी कि लगवक सभा एक बजे एक कार आती है और उसमें लगवक साथ सो रुपे का डीजल भरवाते हैं और उसके बाद वो कार दुवारा लगवक दो चपन पर आती है और तीन जरी के इनों सितापुर की तरफ दे जाते हैं प्राप तहरीद के आधार पर ससंगत दाराओं में पंजी कर दिया गया है अनावरण के लिए टीम में लगा दी गई है जो भी साक्ष और सीसी टीवी एनालेज प्रोटेज मौजूद है उनकी एलांसिस करके इसका सफलता मनावरण सीक्ट त क्या है यह माली सु़साट सीनिका मैं थैंक।